आप लोग का फ्रेज और क्लेज चैप्टर नमबर फोर्टीन मैं एक्स्पैन कर रहा था फ्रेज और फ्रेज और फ्रेज और क्लेज जिसमें मैंने पेज नमबर एक्टी एट की एक्सरसाइज एक्स्पैन किया था आप लोग को जो था adjective class क्या था? adjective class आज आप लोग adverb class पढ़ेंगे adverb classes are mainly many kinds यह कई प्रकार के adverb class होते हैं इसको आप meaning के आधार पर select कर सकते हैं कि वो किस प्रकार का class जिसमें सबसे पहला है adverb class time when anywhere while till since as as soon as no sooner यह जो word मने आपको अभी कहा है इसके कार्डें अगर सबसेंगे दिये गए हैं conjunctions तो आप उसमें adverb class of time समझेंगे आप example देखें when ram was reading I called him मनलब जिस समय राम पढ़ रहा था तो time यहाँ पर so कर रहा है adverb class of time मोहन had come before you went आपके जाने से पहले wait till I return till यहाँ जो भी यह word आए है यह adverb class of time सो कर रहा है क्या सो कर रहा है when ram was reading adverb class of time before you went adverb class of time till I return adverb class of time फिर adverb class of place एस से केंड where whenever when why there अगर यह सेंटेंस में conjection यूज हुए है तो adverb class of place है where कहां किस जगह किस प्लेस पर wherever friends और adverb class of purpose that so that in order that last etc we eat so that we may live खाते हैं हम purpose किया है so that जिससे हम जीवी त्रेश्ट किया है walk carefully less you should fall अगर आप साधानी से नहीं चलते हैं तो purpose किया होगा less you should fall जिससे आप किटने से बचें he worked hard so that cutting मेहनत का purpose किया है so that he might pass तो एड़वर्कलेज अफ पर्पस हो गया इसमें एक कंजेक्शन है एड़वर्कलेज अफ रिजन कारण because as that since यह word अगर sentence में आए है कंजेक्शन के रूप में तो यह एड़वर्कलेज अफ रिजन है as he was not there जैसे कि वह नहीं था I spoke to his father तो मैंने उसकी पिता से बात किया since you are my friend I shall help you reason है चुकि तुम्हारे मित्र हो I shall help you इसलिए में तो हरी मदद करूँगा तो एड़वर्कलेज अफ रिजन है इस इड़वर्कलेज अफ कंडिशन है condition if or unless word use होते है if it runs यदी वर्षा होती है तो we shall not go तो हम नहीं जाएंगे unless he works hard he will fail यदी वो कटिन महनत नहीं करता है तो he will fail वो fail हो जाएगा इस दरीके से एड़वर्कलेज अफ रिजल्ट है he is sold that he cannot run वो है इतना so that such that इसमें आता है एड़वर्कलेज अफ रिजल्ट में the news is so good that it cannot be true ठीके ना एड़वर्कलेज अफ रिजल्ट कि समाचार इतना अच्छ है कि सच नहीं हो सफताद they made such a noise that I could not work एड़वर्कलेज अफ रिजल्ट than or as word का यूज होता है Ram is younger than he looks he works harder than I do she does as she pleases ठीके ना और लास्ट में एड़वर्कलेज अफ सपोजिशन और कंट्रास्ट जिसको बिरोधा भास कहते है दो Ram worked hard he failed यह यह दिप Ram ने कठीन महनत किया लेकिन वो fail हो गया इवेन इफ इट रेंस we shall go वर्षा की बावजोद we shall go आपको इतने एड़वर्कलेज होते है इसको आपको लर करना है आप नेक्स्ट दिया हो गया है आपको exercise when I finished my work I left the room when I मैं लो time दिया है एड़वर्कलेज अफ टाइम when I finished pick out the एड़वर्कलेज when I finished my work एड़वर्कलेज अफ टाइम है और इसको आप अंडरलाइन करेंगे और आगे सब ब्लाइंक जो दिया है उसमें लिखेंग एड़वर्कलेज अफ टाइम he wanted till his father came back he wanted till his father back till यह आया है till word आप जो रस देख ले यह भी अड़वर्कलेज अफ टाइम है till his father came back यह है आपका अड़वर्कलेज अफ टाइम he is not so wise as you think he is not so wise as you think अब यहाँ पर आपको देखना है कि she is not so wise as you think so as इसको आप कर देंगे एड़वर्कलेज अफ रेजल्ट एड़वर्कलेज अफ रेजल्ट में आप इसको कर देंगे फिक as soon as she heard the news she started weeping इस तरीके से आप बाकिक एक्सरसाइज को पहचानने की कोसिस करेंगे solution इसका मैं आपको कल बताऊँगा क्योंकि अगर मैं आज सब explain कर दोँगा तो what you will do तो आप लोग क्या करेंगे इसलिए जो भी दस इक्सरसाइज दिया है जैसे मैंने आपको एक दो बताया है आप इसको पढ़ करके जो आठ पर करके adverb classes दिये गए हैं ठीक नगे आपको यह सब complex sentence मिलते हैं adjective class, adverb class और noun class तो आप इसको read करेंगे फिर हम लोग कल मैं इसका solution बताने के बद coordinate class explain करूँगा okay thank you